Hello viewers, Bhanvi YouTube channel पे आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट निखिल कुमार। यहाँ पर आपको bank Nifty, Nifty, mid cap Nifty और फिन निफ्टी बिल्कुल आसान शब्दों में एनालिसिस करके मेरे द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आज एनालाइज करेंगे Nifty bank Nifty five minute time frame में। आज मार्केट में कोई आज एनालाइज करेंगे bank Nifty, Nifty five minute time frame में और मार्केट प्रेडिक्ट करेंगे कि क्या कल के लिए रेजिस्टेंस होगा, क्या सपोर्ट लेवल होगा और आज ट्रेड कैसा रहा। और आज तो जिन्होंने जिन लोगों ने पैसा बनाया है, क्या पैसा बनाया है लोगों ने, ज़रूर कमेंट करके बताना। अच्छे खासे जो प्रीमियम है वो एक एक रुपये का प्रीमियम हंड्रेड हंड्रेड ट्रेड हुआ फिर निफ्टी में। और क्या मार्केट था आज, ब्रूटल फॉल हुआ मार्केट में, कोई भी रिवर्सल तक नहीं मिला कहीं पे भी कि हाँ जो है रिवर्सल प्ले किया जाए। क्या मार्केट, शानदार मार्केट आज पैसा बनाने के लिए, ऐसा ही मार्केट बायर को चाहिए और इसी तरह के मार्केट में पैसा बनता है। बाकी तो साइडवेज मार्केट में लोग जो हैं अपने कैपिटल को उड़ा देते हैं, अपने कैपिटल बर्बाद कर देते हैं। इस तरह का ट्रेड जो है, इस तरह का ट्रेड अब मिस कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास ट्रेड करने के लिए कैपिटल बचता ही नहीं है। अब कल का जैसे ट्रेड था जो आप देखो, ये ये किस तरह का ट्रेड था आपका सैटरडे का जो था, ये कोई ट्रेड नहीं था, इसमें कोई ट्रेड बनता ही नहीं था, मगर लोग ज़बरदस्ती इसमें ट्रेड करेंगे। बहुत दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ, तो तबीयत सही नहीं चल रहा था, इस वजह से वीडियो जो है वो बारह तारीख के बाद जो है आज वीडियो में डालूंगा। और फाइंड करेंगे कोई चार्ट पैटर्न बन रहा था, कोई ट्रेंड लाइन, कोई सपोर्ट, कहीं बाइंग जोन, जो जोन्स मैं दे रहा हूँ वर्क कर रहे हैं कि नहीं, जो लेवल्स मेरे द्वारा दिए जा रहे हैं वो वर्क कर रहा है या नहीं। और जितने भी मैंने आज ग्रुप में एज एजुकेशनल पर्पस मैंने जो दिया था, वो एजुकेशनल पर्पस मेरी जो टेलीग्राम चैनल पे मैंने bank Nifty का पीई दिया था मैंने, और जो था वो फोर हंड्रेड की बाइंग प्राइस और ऑलमोस्ट सिक्सटीन हंड्रेड से एवव गया है, ऑलमोस्ट देख लो चार गुना। तो टेलीग्राम चैनल आप एजुकेशनल पर्पस से ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें कुछ नहीं करना है आपको, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। वैसे आपको उसे टाइप करना T dot me slash Bhanvi traders, B H A N V I traders, T R A D A R S, Bhanvi traders, आप ज्वाइन हो जाएंगे वहाँ पे, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली यहाँ पर राइट डाउन कर देता हूँ, T dot me slash Bhanvi B H A N V T R A D traders. ये आपको टेलीग्राम का लिंक है, जहाँ पे एजुकेशनल पर्पस आपको लेवल्स दिए जाते हैं, जहाँ से आप इजीली एजुकेशन पर्पस से आप उस लेवल को एज ए पेपर ट्रेडिंग पे यूज कर सकते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। आज ऑलमोस्ट अगर निफ्टी की बात करूँ, निफ्टी का जो एवरेज क्लोजिंग आई है, एवरेज क्लोजिंग है twenty one thousand two hundred thirty eight, इससे दो पॉइंट नीचे अराउंड क्लोजिंग आया है, कोई दो पॉइंट नीचे है। और मार्केट ने क्या बिहेव किया पहले वो एनालाइज कर लेते हैं। मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद लगभग एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस पॉइंट गैप अप होने के बाद मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया ये गैप अप और थोड़ा साइडवेज रहा। उसके बाद फॉल, फिर रिटेस्टमेंट, फॉल, फिर retestment, fall, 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 fall. Almost जो है लगभग लगभग अगर जिसने भी ट्रेड लिया होगा तो ऑलमोस्ट अगर फॉल की बात करूँ तो निफ्टी में अराउंड देखो पाँच सौ सैंतालीस पॉइंट क्या ट्रेड था, ज़बरदस्त ट्रेड था, जिसने भी कैच किया बहुत अच्छा पैसा बनाया। तो वेट करो इस तरह के मार्केट के लिए, ऐसा नहीं है कि साइडवेज मार्केट में प्ले करो आप लोग जो है उसमें ट्रेड ले लो और अपना नुकसान करवाओ। बार बार मैं यही बोलता हूँ, जब भी वीडियो बनाता हूँ मैं बोलता हूँ भाई ट्रेंडिंग मार्केट में ट्रेड करो। If you are buyer then you have to wait for trending market. Trending market में ही पैसा बनता है, साइडवेज मार्केट में पैसा नहीं बनता। तो हमेशा ट्रेंडिंग मार्केट के लिए वेट करो, ट्रेंडिंग मार्केट होगा पैसा बनेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ देख लेते हैं, यहाँ पर ट्रेंड लाइन क्या, ट्रेंड लाइन आप छोड़ो, आप सबसे पहले ये देखो, कभी भी आप, आप एक ट्रेड और में आप जो है आप इंडिकेटर्स के थ्रू कर सकते हो। जैसे ये मैं बताता हूँ, जो भी स्टूडेंट है मैं उनको बताता हूँ, ई एम ए नाइन और E M A twenty one cross over पे आप जो है वो ट्रेड ले सकते हो। तो देखो ये क्रॉस ओवर हो रहा है, क्रॉस ओवर होने के बाद देखो क्या फॉल मिल रहा है। तो मार्केट ट्रेंडिंग होगा, क्रॉस ओवर पर बहुत बढ़िया ट्रेड मिलेगा। तो क्रॉस ओवर एज इंडिकेटर्स आप ये भी क्रॉस ओवर पे आप ले सकते हो। <coughs> ट्रेंड लाइन की बात करें, ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, ट्रेंड लाइन ड्रॉ ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ से आप ट्रेंड लाइन देखो क्या मस्त ट्रेंड लाइन बनेगा, ये देखो आप। जब तक ट्रेंड लाइन के नीचे है तब तक ट्रेड आप होल्ड कर सकते हो, इजीली ट्रेड आप होल्ड कर सकते हो। इसमें आप देखो ट्रेंड लाइन पे जाकर रिजेक्शन वन टू थ्री और ये यहाँ, अब यहाँ पे एग्जिट कर दो आप। तो ये जो है जब तक ट्रेंड लाइन के नीचे आप होल्ड करो, या फिर आप देखो कि नाइन ई एम ए के साथ साथ चल रहा है वो, यार आप ये देखो कि ट्वेंटी वन ई एम ए के ऊपर नहीं जा रहा, तो ट्वेंटी वन ई एम ए के अगर ऊपर जाता है आप एग्जिट करो ट्रेड, नहीं जाता होल्ड कर लो। चलो देखते हैं कल के लिए कैसा रहेगा मार्केट। आज जो है मार्केट बहुत बेहतरीन था, कल के लिए market resistance level, support level find out करते हैं, कल कैसे ट्रेड लेंगे उस चीज़ को देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये देखते हैं, मैंने ऑलरेडी लेवल सारे ड्रॉ कर दिए हैं। जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा मार्केट का वो इंपॉर्टेंट लेवल ड्रॉ है। ये सेलिंग जोन है आपका, मार्केट यहाँ जब भी आएगा यहाँ से आपको सेलिंग देखने को मिलेगा। मान के चलो मार्केट यहाँ जो है गैप अप ओपन होता है और इस लेवल को सस्टेन करता है twenty one thousand two hundred ninety. ये मार्केट अगर ये तो नाइन्टी आप ले लो या सेवेंटी लेकर रखो आप, है ना, सेवेंटी ले लो आप, इसको थोड़ा सा मैं स्लाइड कर देता हूँ नीचे, सेवेंटी ले लो आप, ये जो है सेवेंटी ले लो ये लेवल। इसके ऊपर मार्केट गैप अप ओपन होता है। सिनेरियो क्या रहेगा, सिनेरियो अगर सिनेरियो दो चीज़ें हैं, या गैप अप गैप डाउन और तीसरा जो है वो आपका फ्लैट। तीन सिनेरियो में क्या करना है, पहला सिनेरियो है फ्लैट ओपनिंग में हमें वेट करना है लेवल का। लेवल कौन सी है हमारा, twenty one thousand six hundred sorry twenty one thousand two hundred seventy का लेवल है अप साइड में। ये ब्रेक करता है, सस्टेन करेगा, हम अप साइड के लिए लेंगे।
फर्स्ट टारगेट जो होगा twenty one thousand three hundred fifty का फर्स्ट टारगेट होगा। फ्लैट ओपनिंग की बात कर रहा हूँ, फ्लैट ओपनिंग होने के बाद ऐसे नहीं कि डायरेक्टली कहीं भी मुंह उठाकर ले लेना, नहीं, यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है, इधर ब्रेक करने के बाद सस्टेन करना चाहिए, ब्रेक किया, ब्रेकआउट मिला और सस्टेन हुआ। यहाँ पे सस्टेन होने के बाद जो फर्स्ट टारगेट होगा twenty one thousand three fifty, और इसका जब twenty one thousand three fifty breakout मिलता है और सस्टेन होता है market twenty one thousand four hundred, और फिर देन हमारा जो है यहाँ तक का जो है ट्रेड ले सकते हैं अप साइड में, ठीक है। ये अप साइड का व्यू रहेगा। पहला लेवल कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है हमारा, वो इंपॉर्टेंट लेवल है twenty one thousand two hundred seventy. ये लेवल इंपॉर्टेंट है, ये लेवल इंपॉर्टेंट है अपसाइड में, ये ब्रेक करेगा तो ही हम अपसाइड में व्यू रखेंगे जो 350 तक का और उसके बाद 400 तक। डाउन साइड में क्या ध्यान रखना है, डाउन साइड में ये ध्यान रखना है कि अगर फ्लैट के सिनेरियो में फ्लैट ओपन होता है मार्केट और ब्रेकडाउन मिलता है 21,200 का ब्रेकडाउन मिलेगा, तो हम लोग जो ट्रेड करेंगे, पहला लेवल जो ट्रेड करेंगे सी बनेगा, पहला टारगेट हमारा जो बनेगा वो ये बनेगा, ऑलमोस्ट जो हम लोग कर सकते हैं वो ये 50 तक ले सकते हैं। तो ये अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो पहला टारगेट होगा हमारा twenty one thousand one hundred fifty down side में, और सेकंड टारगेट होगा 21,080 और थर्ड टारगेट 21,000, ठीक है। 21,000 हमारा थर्ड टारगेट होगा। ये अब क्या है, ये बाइंग जोन था पहले, अब ये सेलिंग जोन हो गया। यहाँ पे मार्केट आएगा, जब भी कभी मार्केट यहाँ पे दिखेगा आपको तो यहाँ से सेल ऑफ देखने को मिलेगा। ये लेवल है twenty forty five thousand four hundred का लेवल है, और यहाँ से लगभग इस लेवल पर कहीं पे भी मार्केट आएगा तो आपको सेल ऑफ देखने को मिलेगा मार्केट में। अब यहाँ से देख लो क्या एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते थे, ये एक ट्रेंड लाइन था, इजीली एक ट्रेंड लाइन बना सकते हैं यहाँ पे। और मार्केट में क्या था आज, आज देखो सिंपली में हो क्या रहा है, गैप अप ओपन हो रहा है, मार्केट जो है साइडवेज हो जाता है और उसके बाद फॉल। तो यहाँ पे भी सिनेरियो आप देखो, गैप अप ओपन हुआ और इतना ब्रूटल फॉल मिला है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। अगर ऑलमोस्ट बात करूँ तो लगभग लगभग चौदह सौ पंद्रह सौ पॉइंट का जो है ये रैली मिला है। इस तरह के मार्केट में अगर आप ट्रेड करोगे, कैपिटल टू हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ, इस तरह के अगर मार्केट में आप ट्रेड करते हो तो आपका कैपिटल दुगना तिगुना चार गुना होगा। सेटअप होना चाहिए आपका, किस तरह से रूल्स एंड रेगुलेशन होना चाहिए, रिस्क एंड रिवॉर्ड क्लियर होना चाहिए आपका। जब ये सारी चीज़ें क्लियर है ना, इस तरह के मार्केट में आप अच्छा पैसा बनाओगे। कल के लिए जो है इंपॉर्टेंट लेवल ऑलरेडी मैंने ड्रॉ कर दिया है। मार्केट जो है अगर पैंतालीस हज़ार forty forty five thousand four hundred forty five thousand fifty के ऊपर मार्केट अगर सस्टेन करता है तो फर्स्ट टारगेट जो हमारा होगा वो ये टारगेट होगा और सेकंड टारगेट ये होगा हमारा, ठीक है। ऑलमोस्ट अगर बात करूँ अगर फ्लैट ओपनिंग में तो बिल्कुल अवॉइड करना है, यहाँ पे ये रेंज अवॉइड कर देना, ये रेंज में कोई ट्रेड नहीं करना है आपको। या तो फोर्टी फाइव थाउजेंड फिफ्टी के ऊपर मार्केट निकलता है गैप अप के सिनेरियो में, चाहे वेदर यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है, सस्टेन करता है मार्केट, उसके बाद जो है पहला जो है यहाँ तक जो है लेवल, ये लेवल तक ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट जो है सेकंड लेवल आपका यहाँ तक होगा, मगर इससे ज़्यादा मार्केट आपको देखने को नहीं मिल सकता है, क्योंकि जहाँ तक है कि एक तो बजट का जो आने वाला है एक फरवरी को बजट जो है, तो उससे पहले क्या है कि थोड़ा सा मार्केट जो है डीप दे रहा है, जहाँ पे प्राइस सस्ते होंगे तो लोग जो है अलग अलग सेक्टर में वो बाइंग करेंगे, तो वहाँ से प्राइस जो है वो अप जा सकता है। प्लस दूसरी चीज़ एफ आई एस जो है वो सेल ऑफ कर रहा है, अपना जो पोजीशन एग्जिट कर रहे हैं लगभग दस हज़ार करोड़ के जो है। जब भी सेलिंग इस तरह का ब्रूटल फॉल जब मिल रहा है ना, लगभग लगभग इतने जो डेटा आ रहे हैं वो इतने इतने पॉइंट्स का जो है, इतने इतने अमाउंट्स करोड़ में टेन थाउज़ेंड करोड़, सोच लो कितना बड़ा अमाउंट है, इतने का जो है वो प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, सेल ऑफ कर रहे हैं, इसलिए मार्केट जो है डिप दे रहे हैं। तो जब भी आपको अगर एफ आई एस की डेटा, जो प्रीवियस डेटा चेक करना, आप एफ आई एस की डेटा अगर इस तरह से आ रहे हैं तो आपको ब्रूटल फॉल मिलेगा ही मिलेगा कि मार्केट इतना ऑल टाइम हाई पे है, वहाँ से लोग करेक्शन एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि थोड़ा सा मार्केट में करेक्शन आए, उसके बाद जो है नए तरीके से इन्वेस्टमेंट किया जाए, नए जो है बायर्स आएँ और फिर मार्केट को पुल करें। आप तक ये सिनेरियो है और डाउन साइड का सिनेरियो ये है हमारा 44,870 के नीचे अगर मार्केट टिकता है तो फर्स्ट लेवल हमारा होगा 44,750, सेकंड टारगेट होगा 44,600 और इसके बाद एक गैप है, गैप फिल करने मार्केट जो है 44,400 तक जा सकता है। वन डे टाइम फ्रेम आप चेक करना, यहाँ पे एक अच्छा खासा आपको डाउन साइड में मूव मिल सकता है, मगर ऐसा नहीं है मार्केट में न्यूट्रल रहें, बिल्कुल न्यूट्रल रहना है आपको। कब पहले से माइंडसेट नहीं बनाना है कि हम जो हैं वो बुलिश हैं, हम या बेरिश हैं, या फिर मार्केट आज एक हज़ार पॉइंट रैली दे देगा, मार्केट आज दो हज़ार पॉइंट रैली देगा, ऐसा कुछ भी नहीं है मार्केट में। मार्केट में बिल्कुल न्यूट्रल रहना है, प्राइस एक्शन का वेट करना है कि मार्केट किस तरह से प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर मार्केट आपके रिस्क एंड रिवॉर्ड के हिसाब से आपको दे रहा है एंट्री तो आप एंट्री लें, नहीं दे रहा है आपके रिस्क एंड रिवॉर्ड को तो बिल्कुल एंट्री ना लें। अपने कैपिटल को सेव करें। देखो मार्केट में पैसा बनाना बहुत आसान है, मार्केट से का पैसा बना हुआ जो आपके पास है ना, कैपिटल जो आपका है और कुछ आपने मार्केट से प्रॉफिट बुक किया है, उसको बचाना बहुत मुश्किल होता है। मार्केट में आप इस तरह के मार्केट में ट्रेड करोगे, आज मान के चलो आपने पचास हज़ार बना लिया, कल इसे बचा पाओगे नहीं बचा पाओगे, इस पर फाइट करना है आप, इसे बचाना है आपको। कभी भी आप जब ट्रेड लेते हैं, आज अगर मान के चलो आपने फिफ्टी थाउजेंड प्रॉफिट किया है तो कल जो आपका लॉस होगा ना, अगर लॉस आप करते हो तो इसका फाइव परसेंट से ज़्यादा लॉस नहीं होना चाहिए आपका। फाइव परसेंट अगर ज़्यादा आप लॉस कर रहे हैं तो फिर आप मार्केट में नहीं सस्टेन कर पाएंगे।